हलो हाँ सचीन सुनना तर घर में स्कूटी के क्या हाँ हाँ गाड़ी मेरे पास यह गोल लगा चलिया अरे आम नहीं नहीं हम लोग कहीं नहीं जा रहे हैं वो पापा को इस्टेशन चुड़ने हैं तो मेरी गाड़ी नहीं है अरी यार सॉरी वो मैं तुझे बताना भूल गया गाड़ी घर पे दो है पर खराब है इसलिए मैं तुझे दे नहीं सकता हूँ सॉरी हाँ सचीन सुनना तरी गाड़ी ठीक हो गई क्या हाँ गाड़ी ठीक हो गई है बोलना का चल ला है नहीं यार हम लोग कहीं नहीं जा रहे हैं वो आज मम्मी को मंदिर छोड़ना है तो तेरी गाड़ी ले लो क्या अरे यार मैं तुझे बताना भूल गया गाड़ी ठीकते हो गई है पर अभी घर पे नहीं है बापा ओफिस ले कर दो है इसलिए मैं तुझे नहीं दे सकता सौरी नहीं यार आज मैं तुझे गाड़ी नहीं दे सकता आज गाड़ी में पेट्रोल नहीं है तेल की टेंशन तू मत ले पैसे वह होता है मेरे पास तू बस गाड़ी निकाल तेल में डलवालूंगा अरे यार मैं जिस पेट्रॉल पंप से पेट्रॉल भरवाता हूं वो कली बंद हो गया, तो भाई, और भी तो पेट्रॉल पंप से मार्केट में अरे तु नहीं जानता मेरी गाड़ी में एक खास आयूरविदिक पेट्रॉल डलवाना पड़ता है, वो शुब उसी पेट्रॉ पर द दिली सर्फ मुझे प्लेन के X पर अपनी कवार्य करसे लोड़ करके अरे यार इसाना कभी गाड़ी नहीं देता है नहीं यार आद गाड़ी ठीक भी है उसमें तेल भी है घर पे भी है मुझे नहीं जाना भी नहीं है पर अग लगल वारे यार और मंगल वार को हमारे गड़ में गाड़ी चलाना अलाओड नहीं है इसलिए मैं तुझे गाड़ी नहीं दे सकता, नहीं यारात में तुझे गाड़ी नहीं दे सकता, तुझे पता भी है कल मेरी गाड़ी के साथ क्या हुआ, आग लग गई थी मेरी गाड़ी में, पूरी काली हो गई, जल गई है, मुझसे गाड़ी मांगते में शरम नहीं आ रह यार मैं सच बोल रहा हूँ भाई मेरी गाड़ी पूरी जल गई थी काली हो गई थी देख मैं नया पेंट करवा के ला है हूँ धूप में सूखने के लिए छोड़ रहा हूँ खली पेंट देख अभी तक पेंट गीला है इसलिए मैं तुझे गाड़ी नहीं दे सकता सौरी